नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Lal Kitab Astro Centre चैनल पर। दोस्तों, जीवन में हर समस्या के लिए लाल किताब में अलग-अलग उपाय दे रखे हैं। कई बार व्यक्ति की आर्थिक स्थिति ऐसी नहीं होती कि वो स्पेसिफिक परामर्श ले सके या कुछ महंगे उपाय कर सके, तो ऐसी स्थितियों से बचने के लिए, ऐसी स्थितियों को सॉल्व करने के लिए इस वीडियो में आपके साथ आटे के कुछ उपाय शेयर कर रहा हूं। आटा हर जगह पर हर व्यक्ति के पास आसानी से उपलब्ध हो जाता है। अगर इस आटे का प्रयोग करके भी अगर आप अलग-अलग उपाय करते हैं अलग-अलग हेतु के लिए, तो आपके जीवन में परिवर्तन जरूर आएगा। ये उपाय आप जिस तरह से बताए गए हैं आप उसी तरह से करने की कोशिश करें तो आपको लाभ जरूर मिलेगा। इससे पहले कि मैं उपाय आपके साथ शेयर करूं, आपसे निवेदन करना चाहूंगा, अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर दें और बेल बटन को पुश करना ना भूलें ताकि समय पर वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको आती रहे। किसी भी तरह के ज्योतिषीय परामर्श के लिए आप हमारी वेबसाइट्स पर विजिट कर सकते हैं। वेबसाइट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। सबसे पहला तो जो उपाय आपको साथ शेयर कर रहा हूं, आटे का प्रयोग करके करेंगे, वो है अगर आपकी आर्थिक स्थिति बहुत खराब है तो <clears throat> ऐसे केसेस के अंदर थोड़ी सी हल्दी, चुटकी हल्दी लीजिएगा, उसको आटे में मिलाकर गूंथ लीजिए और गुरुवार के दिन उसकी छोटी-छोटी गोलियां बनाकर आप गाय को खिलाएं। गाय में 33 कोटि देवी देवताओं का वास होता है। आप चाहें तो सादा आटे की लोई में थोड़ा गुड़, हल्दी और चने की दाल रखकर भी गाय को खिला सकते हैं, लेकिन ये कार्य जो आपको करना है वो गुरुवार को करना है और इसमें आप थोड़े दिनों में ही अपनी आर्थिक स्थिति में फर्क महसूस करेंगे। अब बहुत सारे व्यक्ति ऐसे हैं जो नौकरी ना मिलने से परेशान हैं, नौकरी के लिए बहुत सारे इंटरव्यू दे चुके हैं लेकिन उनको मनचाही नौकरी नहीं मिल रही, या वो नौकरी में हैं लेकिन वो नौकरी चेंज करना चाहते हैं। तो ऐसे केसेस के लिए आटे में गुड़ मिलाकर मीठी पूड़ियां बना लीजिए और रविवार के दिन किसी भी गाय को खिलाएं। इससे ना सिर्फ आपका सूर्य मजबूत होगा, नौकरी और धन संबंधी समस्याएं भी आपकी दूर हो जाएंगी। बहुत सारे घर में ऐसा देखा गया कि रिलेशनशिप्स को लेकर बहुत सारे विवाद रहते हैं, परिवार में भी हमेशा कलह की स्थिति बनी रहती है। तो ऐसी स्थितियों को दूर करने के लिए आटे का एक बहुत इंपॉर्टेंट उपाय आप कर सकते हैं, आजमाया हुआ उपाय है। शनिवार को 100 ग्राम काले चने, 11 तुलसी की पत्तियां, 2 दाने केसर के साथ आप जितना गेहूं प्रयोग करते हैं वो पिसवाकर आटा पिसवा लीजिए।
इस आटे की रोटियाँ आप नियमित रूप से प्रयोग में लाएँगे तो आपके बीच आपसी प्रेम भी बढ़ेगा और सेहत भी बेहतर रहेगी। अगर आप बाहर से पिसा हुआ आटा लेते हैं तो आप ये भी कर सकते हैं कि 100 ग्राम काले चने, 11 तुलसी की पत्तियाँ, दो दाने केसर, इन सबको पिसवा लीजिए और उस आटे के अंदर अच्छे से मिक्स कर लीजिए और फिर उस आटे की रोटियाँ बनाई जाएँ। तो आपके जो रिलेशनशिप में विवाद आ रहा है, जो कलह की स्थिति बनी हुई है, उनसे आप बच पाएँगे। बहुत सारे व्यक्ति ऐसे हैं जो कहते हैं कि भाग्य साथ नहीं देता, कहीं पर भी 99 पर जाकर काम अटक जाता है। तो ऐसे में आटे में थोड़ी सी चीनी मिलाकर आप उनकी छोटी-छोटी गोलियाँ बना लें और उसको फिर चींटियों को डाला जाए तो आपकी ये जो समस्याएँ हैं, जो भाग्य आपका साथ नहीं देता, तो ये भी आपका दूर होने लगेगा। अगर शनि ग्रह से संबंधित आपको समस्याएँ आ रही हैं तो शनिवार के दिन काले कुत्ते को सरसों के तेल में चुपड़ी रोटी आप खिलाते हैं तो वो आपके शनि संबंधी जो भी आपको तकलीफें आ रही हैं उससे आपको मुक्ति मिलेगी। और इससे अगर आपका कई बार क्या होता है कि व्यक्ति का कर्ज बहुत बढ़ता जा रहा है, आर्थिक समस्याएँ बहुत ज्यादा हो रही हैं, तो उस कर्ज से भी मुक्ति मिलेगी। लेकिन ये ध्यान रखिएगा, इसे नियमित रूप से करना है। आप एक बार करके ही अगर सोचेंगे कि सब कुछ सॉल्व हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा। आप इसे नियमित रूप से प्रयोग करें, इस उपाय को थोड़ा लॉन्ग टर्म तक करें तो आपको अच्छा इसका रिजल्ट मिलेगा। अगर प्रमोशन के लिए या आप अब्रॉड जाना चाहते हैं और आपके चांसेस नहीं बन पा रहे, तो सबसे अच्छा उपाय ये है, आटे की गोलियाँ बना लें और इनको मछलियों को डालें और एक प्रैक्टिस बना लीजिए। रोजाना शाम को आप एक आटे का दिया लें, उसमें गाय का घी डालें और थोड़ी सी चीनी डालकर जलाएँ। कम से कम ये उपाय आपको 43 दिन यानी 43 डेज लगातार करना है। इस दीपक को आप किसी भी समय जला सकते हैं, बेस्ट रहेगा शाम के समय जलाएँ। और अगर आपने अपने घर में तुलसी रखी हुई है तो तुलसी के पौधे के पास जलाएँ, तो इससे ना सिर्फ आपके तरक्की के रास्ते खुलेंगे, अगर आपके कोई वास्तु संबंधी परेशानियाँ आपको आ रही हैं, आपकी सुख समृद्धि में बाधाएँ आ रही हैं उन वास्तु दोषों की वजह से, तो वो भी दूर होंगी। और एक और नियमित प्रैक्टिस बना लीजिए कि आटे की चाहे गोलियाँ बना लें या आटे की लेई, लोई बना लें या रोटियाँ बना लें, वो नियमित रूप से गाय को खिलाएँ, आप डॉग्स को डालें और आटे की जो रोटियाँ होती हैं जो आपने बनाई है उनके छोटे-छोटे टुकड़े कर लें और वो कौओं को डालना शुरू करेंगे तो आप देखेंगे कि धीरे-धीरे आपकी सभी समस्याएँ दूर होने लगी। जब आप आटे की रोटियाँ कौओं को डालेंगे तो आपकी शनि संबंधी जो कष्ट हैं वो दूर होंगे।
जब आटे की गोली या आटे की रोटी आप गाय को खिलाएंगे तो शुक्र संबंधी जो आपकी समस्याएं हैं वो दूर होंगी। और इसी तरह से जब डॉग्स को डालेंगे आप तो आपकी केतु संबंधी जो समस्याएं हैं वो दूर होंगी। तो धीरे-धीरे आप देखेंगे आपके जीवन में सुख समृद्धि आने लगी। और अगर आप बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी से परेशान हैं, बहुत सारे व्यक्तियों के प्रश्न भी आते हैं, उनसे कंसल्टेशन में भी बात होती है, बहुत सारे लोग नेगेटिविटी से बहुत परेशान हैं या ऐसा भी है कि शत्रु बहुत परेशान हो रहे हैं, तो उनके लिए भी एक उपाय आपके साथ शेयर कर रहा हूं। आटे की एक गोली बना लीजिए। ये जो उपाय करना है आपने शनिवार को करना है और शनिवार को शाम के समय करना है, सूर्यास्त से पहले करना है। आटे की गोली बना लीजिए और उसमें एक कील लगा दीजिए। आटे की जो गोली बनाएंगे, आटे की गोली बनाते हुए ये फीलिंग लाइए कि मेरी सभी परेशानियां इस गोली के अंदर आ गई, या जो व्यक्ति मुझे परेशान कर रहा है वो उसकी जो नेगेटिविटी है वो इस गोली के अंदर आ गई। और फिर एक कील लेंगे आप, कील लेकर उस आटे की गोली में लगा दीजिए। लगाने के बाद आप ये फील करिए कि ये जितनी भी समस्याएं हैं मेरी, ये ख़त्म हो रही हैं, या मेरे जो शत्रु हैं वो मेरा अब कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे। और उसके बाद उस कील समेत, उस कील को और आटे की गोली को आप किसी भी पेड़ के नीचे रख के आ जाइए। ये ध्यान रखिएगा, ये जो उपाय आपने करना है शनिवार की शाम को सूर्यास्त से पहले करना है। और जब आप ये उपाय करेंगे तो धीरे-धीरे आप देखेंगे, आप चाहें तो इस उपाय को रिपीट कर लीजिए, आप हो, आप हो सके तो इसे नौ शनिवार इकट्ठे कर लीजिए। नौ शनिवार आप उपाय करने के बाद देखेंगे कि वो शत्रु आपका कुछ नहीं बिगाड़ पा रहे, या आपकी जो परेशानियां आ रही थी, जो नेगेटिविटी थी, वो धीरे-धीरे आपकी कम होने लगी। और सबसे अच्छा तो यही रहता है कि बेस्ट रिजल्ट्स के लिए आप अपनी पत्रिका के लिए कंसल्टेशन लें, ताकि स्पेसिफिक रेमेडी आपको सजेस्ट की जा सके जिससे आपको लॉन्ग टर्म रिलीफ मिल जाए। दोस्तों, आशा करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें, बाकी लोगों के साथ शेयर करें और चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और बेल बटन को पुश करना ना भूलें। किसी भी तरह के ज्योतिषीय परामर्श के लिए आप हमारी वेबसाइट पर विजिट करके appointment बुक कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।